नमस्कार, मैं निकिता और आप देख रहे हैं Prime News24। उत्तर प्रदेश जनपद अमरोहा के क्षेत्र गजरौला में आज बिजली दफ्तर पर हुई भारतीय किसान यूनियन की बैठक में यूनियन के सदस्यों ने अधिशासी अभियंता को विद्युत आपूर्ति को लेकर चेतावनी देते हुए जमकर आरोप लगाए। कहा कि शासनादेश अनुसार निश्चित समय के लिए भी नहीं दी जा रही है बिजली, जिससे किसानों को भरना पड़ रहा है भारी नुकसान। बता दें कि यूपी के जनपद अमरोहा के क्षेत्र गजरौला में आज बिजली के दफ्तर पर भारतीय किसान यूनियन के विद्युत विभाग अधिकारी अधिशासी अभियंता हरीश चौधरी के साथ बैठक हुई, जिसमें भाकियू के सदस्यों ने विद्युत आपूर्ति को लेकर आरोप लगाते हुए अधिशासी अभियंता को चेतावनी भी दे डाली। उन्होंने कहा कि यदि हमारे क्षेत्र से जुड़ी समस्याओं का समाधान समय रहते नहीं किया गया तो अगली बार वह अपनी समस्याओं से निपटने के लिए एक आंदोलन की रूपरेखा तैयार कर आंदोलन पर उतर आएंगे।
रोस्टर से दो छः घंटे का शासन का आदेश है तो वो भी दो दो घंटे मिल रही है। बीच में भाग जाती है, जिससे ना पानी मिल रहा और तार इतने जर्जर हैं हमारे यहाँ, जो रोड टूटते हैं, आग लगती है, खेती का नुकसान होता है बहुत।
जी। तो आप लोग शिकायत भी कर रहे हैं?
शिकायत कर रहे हैं, ये एक्शन साहब बैठे हैं उनके पास।
एक्शन साहब बैठे हैं।
हाँ
कितने किसान यहाँ आए हुए हैं?
है सौ किसान है लगभग।
अच्छा सौ एक किसान हैं। खेती में काफ़ी नुकसान हो रहा है।
बहुत नुकसान हो रहा है, लाइट नहीं आ रही, सब फ़सल सूख रही है, हवा चल रही है बहुत तेज़ इस टाइम।
अच्छा बहुत तेज़ हवा चल रही है।
हाँ जिससे
तो सब किसान लोग यहाँ आ गए मीटिंग कर रहे हैं इनसे।
हाँ हाँ।
ठीक है जाओ।
गौरतलब है कि किसानों की इन सारी समस्याओं को सुनने के बाद अधिशासी अभियंता गजरौला हरीश चौधरी से कोई जवाब नहीं बना और सिर झुकाए ही बैठे रहे। एक तरफ देश के मुख्य माननीय नरेंद्र मोदी जी बिजली व्यवस्था को लेकर बड़ी सजगता से काम कर रहे हैं, लेकिन उसी का उल्टा करने में जनपद अमरोहा के कुछ आला अधिकारी नजर आते हैं। उसी को लेकर आज किसान यूनियन के विद्युत विभाग को चेतावनी दे डाली। इस बैठक के दौरान किसान यूनियन कार्यकर्ताओं ने कुछ इस तरह के सवालों के घेरे में विद्युत विभाग कर्मचारी अधिशासी अभियंता गजरौला को घेरा तो अधिशासी अभियंता अपना संतोषपूर्ण जवाब भी नहीं दे पाए। न्यूज़ 24 के लिए अमरोहा से काविंदर सिंह की रिपोर्ट।